एफ्लाटॉक्सिन का उत्पादन करता है। तो एफ्लाटॉक्सिन क्या है? एफ्लाटॉक्सिन एक जहरीला पदार्थ है जिसका उत्पादन फंजाई यानी कि कवक करता है। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 212 है, प्लाज्मोगेमी संलयन है। तो प्लाज्मोगेमी संलयन क्या होता है? तो फंजाई में जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होने वाला होता है तो उसमें तीन फेजेस भाग लेते हैं, ठीक है। कौन कौन से तीन फेजेस हैं उनको आइए समझते हैं। और मैंने पीछे ये भी बताया था कि कुछ ऐसे फंजाई होते हैं जिनमें कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता, उन्हें हम इम्परफेक्ट फंजाई कहते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के स्टेप की, तो उसमें पहला स्टेप है प्लाज्मोगेमी। प्लाज्मोगेमी का मतलब होता है फ्यूज़न ऑफ प्रोटोप्लाज्म। तो प्लाज्मोगेमी होता क्या है कि जैसे ये दो सेक्स सेल है यानी कि दो गैमिट है, इनके अंदर साइटोप्लाज्म भरा हुआ है, ठीक है, और इनके दो न्यूक्लियस हैं अलग-अलग। अब जब ये दोनों सेल आपस में फ्यूज़ करेंगे तो इनके केवल साइटोप्लाज्म ही फ्यूज़ करेंगे, न कि इनके न्यूक्लियस। यानी कि जब ये दोनों सेल आपस में फ्यूज़ करते हैं तो इनके सिर्फ साइटोप्लाज्म फ्यूज़ करते हैं, इनके न्यूक्लियस फ्यूज़ नहीं करते। तो ऐसे कंडीशन को हम बोलते हैं प्लाज्मोगेमी। तो पहला स्टेप होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्लाज्मोगेमी। इसके बाद जब इनके इन दोनों के न्यूक्लियस फ्यूज़ करते हैं तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं कैरियोगेमी। तो दूसरा स्टेप होता है कैरियोगेमी। मैं नीचे लिख दे रहा हूँ कैरियोगेमी के बारे में, ठीक है। कैरियोगेमी का मतलब मैंने क्या बताया कि जब दो सेल के न्यूक्लियस आपस में फ्यूज़ कर जाते हैं तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं कैरियोगेमी। कैरियोगेमी के बाद तीसरा जो लास्ट स्टेप है वो है मियोसिस, जिसे हम अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में यानी कि फंजाई के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में तीन फेज होते हैं। पहला है प्लाज्मोगेमी, जिसमें कि दो सेल के प्रोटोप्लाज्म फ्यूज़ होते हैं। दूसरा है कैरियोगेमी, जिसमें कि न्यूक्लियस फ्यूज़ होते हैं, और तीसरा होता है मियोसिस। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एर्गोट कवक उत्पादन करता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो एर्गोट जो है यह एक बीमारी है जो कि क्लेविसेप्स परपुरिया नामक फंगस से होता है, और ये जो क्लेविसेप्स है ये एक केमिकल यानी कि एक रसायन सिक्रीट करता है जिसे हम कहते हैं L S D. L S D का फुल फॉर्म होता है लेसर्जिक एसिड डाइएथिलामाइड। तो आप इसे याद रखिएगा, एल एस डी का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जाता है। एल एस डी एक नशीला पदार्थ है और इस पदार्थ का उपयोग मानसिक बीमारियों के उपचार में भी किया जाता है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। गलत मिलान चुने, यानी कि आपको इनकरेक्ट मैच करना है। तो एनाबिना साइनोबैक्टीरिया ये सही है, अमीबा प्रोटोजोआ ये भी सही है, ठीक है, गोनियोलैक्स डाइनोफ्लैजिलेट ये भी सही है। पेनिसिलिन आर्कीबैक्टीरिया गलत है क्योंकि जो पेनिसिलिन है यह एक Fungi है, तो ये गलत मिलान है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है। कवक के धागेनुमा संरचना को कहते हैं। Thread like structure of fungi is known as, तो कवक के धागेनुमा संरचना को हम बोलते हैं हाइफी। तो हाइफी प्लूरल वर्ड है और हाइफा सिंगुलर वर्ड है। तो जो कवक होते हैं वो धागेनुमा संरचना के बने होते हैं। जितने भी कवक होते हैं वो धागेनुमा संरचना के बने होते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं हाइफी। और जब ढेर सारे हाइफी आपस में मिल जाते हैं तो उसे हम बोलते हैं माइसीलियम। तो याद रखिएगा हाइफी और माइसीलियम को। तो राइट साइड में फिगर दिया हुआ है, इस फिगर में आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर की जो संरचना है वो स्टाल्क है, ठीक है। तो आप इसके अंदर की अगर संरचना को देखेंगे तो आपको अंदर की ओर धागेनुमा ढेर सारी संरचनाएं दिखाई देंगी। तो ये जो ऊपर वाला पार्ट है वो किससे बना हुआ है? इन धागेनुमा संरचना से। तो इन धागेनुमा संरचना को हम क्या बोलते हैं? हाइफा। अगर सिंगुलर एक लें तो उसको बोलेंगे हाइफा। तो ये ढेर सारे हाइफा आपस में मिलकर बनाते हैं माइसीलियम, और इसी के थ्रू किसी भी फंगस का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर एक बात याद रखिएगा कि ईस्ट एक ऐसा Fungi है जो कि नॉन फिलामेंटस, यानी कि उसमें हाइफा नहीं पाई जाती, वो केवल एक कोश की होता है। पीछे मैंने आपको बताया हुआ है कि ईस्ट जो होता है non filamentous single cell fungi होता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं माइकोराइजा की। माइकोराइजा क्या होता है? An association between fungus and root of higher plant, यानी कि कवक और उच्च पौधों के जड़ों के बीच का जो सहजीवी संबंध होता है उसी को हम बोलते हैं माइकोराइजा। तो यहाँ पर आप फिगर में देख सकते हैं कि यहाँ पर उच्च पौधा है यानी कि हायर प्लांट है, और उसकी जड़ों से आपको सफ़ेद रंग के कवक के हाइफी जुड़े हुए दिखाई दे रहे होंगे। तो जब कवक के हाइफी उच्च पौधों की जड़ों से जुड़े होते हैं तो ऐसे कंडीशन को हम बोलते हैं माइकोराइजा। तो अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा एक सहजीवी संबंध का उदाहरण है? तो लाइकेन भी सहजीवी संबंध का उदाहरण है, माइकोराइजा भी सहजीवी संबंध का उदाहरण है, जैसा कि मैंने पीछे अभी आपको माइकोराइजा के बारे में बताया। तो ये दोनों जो है सहजीवी संबंध के उदाहरण है। तो आपका जो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी है, ए और बी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा एक मशरूम है? तो मशरूम एगेरिकस को कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। पीछे भी मैंने ये क्वेश्चन आपको सॉल्व कराया हुआ है, तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, कवक हो सकते हैं। तो कवक सहजीवी भी होते हैं, मितोपजीवी भी होते हैं, परजीवी भी होते हैं। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अनुवांशिक प्रयोगों में कवक का उपयोग किया जाता है। Fungus used in genetic experiment is, तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा को हम रेड मोल्ड भी कहते हैं, ठीक है, इस नाम से भी जाना जाता है, और एक और इम्पॉर्टेंट नाम से जाना जाता है, इसे हम बोलते हैं ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम किसे कहते हैं, तो इसका भी आंसर होगा न्यूरोस्पोरा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कवक तंतुमय तंतुमयी है लेकिन इसका अपवाद है, यानी कि कौन सा फंगस जो नॉन फिलामेंटस होता है। तो जैसा कि मैंने पीछे आपको बताया था कि जितने भी कवक होते हैं वो हाइफी पाए जाते हैं, लेकिन जो ईस्ट होता है वो एक यूनिसेलुलर है और इसकी बॉडी फिलामेंटस यानी कि हाइफी नुमा नहीं होती है। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी। तो आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कवक तंतु के जाल को कहते हैं। तो मैंने बताया था कि हाइफी के जो नेटवर्क होते हैं आपस में जब मिल जाते हैं तो उसे हम बोलते हैं माइसीलियम। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है प्लेक्टेन काइमा है। तो प्लेक्टेन काइमा क्या होता है? तो कवक ऊतक को हम यानी कि फंगल टिश्यू को हम प्लेक्टेन काइमा कहते हैं। परंतु यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूँ कि कवकों में कोई ऊतक नहीं पाया जाता, लेकिन इसे फंगल टिश्यू क्यों कहा जाता है? क्योंकि मैंने पीछे आपको बताया था कि जो फंगस होते हैं तो फंगस में जो फिलामेंटस या थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है उसको बोलते हैं हाइफी, और ये जो हाइफी होते हैं ग्रुप में आते हैं तो उसे हम बोलते हैं माइसीलियम। अब जब ये माइसीलियम बनाते हैं यानी कि जब ये ग्रुप में स्ट्रक्चर बनाते हैं तो ये टिश्यू लाइक स्ट्रक्चर दिखाते हैं, मतलब ये ऐसा लगता है कि ये कोई टिश्यू है, इसलिए उसे हम बोलते हैं फंगल टिश्यू। तो वास्तव में ये टिश्यू होता नहीं है, बट इसको हम टर्म देते हैं फंगल टिश्यू। I hope आपको बात समझ में आ गई होगी। तो ये जो टिश्यू लाइक स्ट्रक्चर बनता है उसी को हम बोलते हैं प्लेक्टेन काइमा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। निम्न में कौन सा लिग्निन का अपघटन कर सकता है? तो लिग्निन क्या होता है? तो जो पौधे होते हैं उनकी सेल वॉल में लिग्निन पाया जाता है, जिसके कारण उनकी जो सेल वॉल होती है वो कठोर हो जाती है। तो जो Fungi होते हैं, Fungi में ही ऐसे प्रॉपर्टी होते हैं यानी कि ऐसे एंजाइम पाए जाते हैं जो कि लिग्निन का भी अपघटन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। तो यदि कवक को छोड़ दिया जाए तो ऐसा कोई भी डिकम्पोजर नहीं है जो कि लिग्निन को डिकम्पोज कर सके। यहाँ तक कि बैक्टीरिया में भी इतनी प्रॉपर्टी नहीं होती कि वो लिग्निन को डाइजेस्ट कर सके। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्रतिकूल स्थिति में अलैंगिक जनन के लिए कवक का निर्माण करते हैं, यानी कि कवक किस चीज़ का निर्माण करते हैं अलैंगिक जनन के लिए जब फेवरेबल कंडीशन नहीं होता। तो इसका राइट ऑप्शन है क्लेमाइडोस्पोर, यानी कि ऑप्शन सी। इंडोस्पोर जो होता है ये बैक्टीरिया में बनता है, यानी कि जब अनफेवरेबल कंडीशन होता है तो बैक्टीरिया जो स्पोर बनाते हैं वो कहलाता है इंडोस्पोर, लेकिन Fungi जो स्पोर का फॉर्मेशन करता है उसे हम बोलते हैं क्लेमाइडोस्पोर। तो दोनों में अंतर है, इन दोनों पे क्वेश्चन बन सकते हैं। आइए इनके जनन से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को समझते हैं। तो जो Fungi में सेक्स ऑर्गन्स होते हैं उन्हें हम बोलते हैं गैमेटेंजिया। अगर मेल सेक्स ऑर्गन है तो उसे हम बोलेंगे एंथ्रीडिया, अगर फीमेल सेक्स ऑर्गन है तो उसे हम बोलेंगे उगोनिया। लेकिन यदि हम बात करें क्लास एस्कोमाइसिटीज़ की, तो एस्कोमाइसिटीज़ में जितने भी Fungi होंगे उनके फीमेल गैमेटेंजिया को हम बोलेंगे एस्कोगोनिया। तो याद रखिएगा कि Fungi एस्कोमाइसिटीज़ के जितने भी फीमेल सेक्स ऑर्गन्स होंगे उन्हें हम बोलेंगे एस्कोगोनिया, ऐसे हम बोलते हैं उगोनिया। तो इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इससे आगे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे।
तो क्वेश्चन है, कवक के जनन अंग को क्या कहते हैं? तो मैंने अभी पीछे आपको बताया था कि कवक के जो जनन अंग होते हैं उसे हम बोलते हैं गैमिटेंजिया। अगला क्वेश्चन है, एस्परजिलस में नर जनन अंग को कहते हैं। तो एस्परजिलस जो है ये एस्कोमाइसिटीज का है और इसके जो नर जनन अंग है उसको बोलते हैं एंथ्रीडियम। अगर यही पूछता कि मादा जनन अंग को क्या बोलेंगे, तो मादा जनन अंग को बोलेंगे हम एस्कोगोनियम। ठीक है, तो इस पॉइंट को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सरसों पर परजीवी कवक है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको बताना है कि यहाँ पर जो मस्टर्ड लीफ है जिस पे आप सफ़ेद रंग के स्पॉट देख रहे हैं, तो ये किस फंगस डिजीज़ के कारण है? तो मैंने पीछे आपको वीडियो में बताया हुआ है कि white rust of Cruciferae Albugo के कारण होता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। पक्सीनिया के कारण रस्ट डिजीज़ होता है, जबकि अस्टिलागो के कारण स्मट डिजीज़ होता है। तो आप इसको भी याद रखिएगा। नीचे एगेरिकस लिखा हुआ है, तो एगेरिकस मशरूम होते हैं, ये पैरासाइट नहीं होते, ये सेप्रोफिटिक होते हैं। तो वाइट रस्ट ऑफ क्रूसीफेरी या फिर वाइट रस्ट ऑफ मस्टर्ड होता है एल्ब्यूगो के कारण। अगला क्वेश्चन है, निम्न में किसे पादप जगत का ड्रोसोफिला कहते हैं? तो मैंने पीछे भी बताया था, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा को हम पादप जगत का ड्रोसोफिला कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में किसे अपूर्ण कवक कहते हैं? तो इम्परफेक्ट फंजाई वे होते हैं जिनमें कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं पाया जाता, केवल ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है, और इम्परफेक्ट फंजाई बोला जाता है ड्यूटेरोमाइसिटीज़ को। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा, इससे आपके क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो बात करते हैं हम किंगडम फंजाई के अंतर्गत पाए जाने वाले चार क्लासेस की। पहला है फाइकोमाइसिटीज़, दूसरा है एस्कोमाइसिटीज़, तीसरा है बेसिडियोमाइसिटीज़ और चौथा है ड्यूटेरोमाइसिटीज़। तो ये चार इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं। वहीं हम बात करें फाइकोमाइसिटीज़ के एग्जाम्पल की, तो फाइकोमाइसिटीज़ में आपके आएंगे म्यूकर, राइजोपस और एल्ब्यूगो। ठीक है, म्यूकर, राइजोपस और एल्ब्यूगो। अभी पीछे हम लोगों ने देखा कि एल्ब्यूगो जो था यह एक पैरासिटिक फंजाई है जो कि काज करता है वाइट रस्ट ऑफ क्रूसीफेरी या फिर वाइट रस्ट ऑफ मस्टर्ड। तो फाइकोमाइसिटीज़ के अंतर्गत म्यूकर, राइजोपस और एल्ब्यूगो आते हैं। बात करते हैं हम एस्कोमाइसिटीज़ की। तो एस्कोमाइसिटीज़ को हम सैक फंजाई यानी कि थैली फंजाई कहते हैं, क्योंकि इसकी जो संरचना होती है वो थैलेनुमा होती है और इस संरचना के आधार पर इसे बोलते हैं। तो इसके अंतर्गत आता है पेनिसिलियम जिसे हम ब्लू मोल्ड बोलते हैं। इसके बाद आता है ईस्ट जो कि यूनिसेलुलर है, एस्परजिलस, एस्परजिलस के बारे में हम लोगों ने पीछे पढ़ा था, ठीक है, जिससे एस्परजिलोसिस होता है। फिर क्लेविसेप्स जो कि एलएसडी प्रोड्यूस करता है। फिर इसके बाद है न्यूरोस्पोरा जिसे हम बोलते हैं रेड मोल्ड या फिर ड्रोसोफिला प्लांट किंगडम। इसके अलावा कुछ एडिबल फंजाई हैं जो कि एस्कोमाइसिटीज़ के अंतर्गत आते हैं, मोरेल्स है, टफल्स है, ठीक है, ये सभी एडिबल फंजाई हैं। वही हम बात करें बेसिडियोमाइसिटीज़ की, तो बेसिडियोमाइसिटीज़ के अंतर्गत जितने भी मशरूम है यानी कि खाने वाले आपके Fungi हैं वो सभी आते हैं। इसके बाद ब्रैकेट Fungi है, पफबाल है, ये सभी फंगस के ग्रुप होते हैं। इसके अंदर अंतर्गत ढेर सारे एग्जाम्पल है, ठीक है। ये ग्रुप है, इसको याद रखिएगा, ब्रैकेट्स और पफबाल। इसके अलावा एस्टिलागो जिसे हमने पढ़ा था स्मट डिजीज़ होता है, और पक्सीनिया जिससे रस्ट डिजीज़ होता है। तो ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? बेसिडियोमाइसिटीज़ के अंतर्गत आते हैं। बात करें हम डिटेरोमाइसिटीज़ की, तो डिटेरोमाइसिटीज़ को मैंने बताया था इम्परफेक्ट Fungi कहते हैं क्योंकि इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं पाया जाता। बात करें इनके एग्जाम्पल की तो ट्राइकोडर्मा हो गया, क्लेक्टोट्राइकम हो गया जिसे red rot of sugar cane disease होता है, और है अल्टरनेरिया जिससे अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो होता है। तो ये था Fungi से जुड़ा हुआ जितना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने आज पूरा कवर कर लिया। तो तीन पार्ट में मैंने Fungi को कवर किया हुआ है, आप तीनों पार्ट को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और सबके लिए मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप अगर BHU BSC NURSING ENTRANCE EXAM की तैयारी करते हैं तो उसके लिए भी आपको प्लेलिस्ट मिलेगा। अगर आप बीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर एजी की तैयारी करते हैं तो सभी के लिए प्लेलिस्ट हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। आप उन प्लेलिस्ट में जाकर सभी टॉपिक को देख सकते हैं। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।